वंदे मातरम साथियों, आज के इस वीडियो में हमारी पूरी चर्चा केंद्रित रहेगी असिस्टेंट प्रोफेसर का जो पेपर थर्ड है राजस्थान अध्ययन का, उसके आप सभी के आए हुए क्वेश्चंस के उत्तर मैं दूंगा, जिससे मैं समझता हूं कि आपकी सभी जिज्ञासाएं शांत हो जाएगी। और साथ में किस तरह से हम इसमें आगे बढ़ रहे हैं, पेपर थर्ड में आपको क्या करना चाहिए, उन बिंदुओं पर भी मैं चर्चा करूंगा। सबसे पहले आप सभी साथियों के जो क्वेश्चंस हैं जो अब तक मेरे पास अलग-अलग माध्यम से पहुंचे हैं, उन सभी क्वेश्चंस को मैं सीधे उत्तर देता हूं और फिर लास्ट में अपने बताएंगे कि इसमें और चीजें क्या आपके लिए बेहतर है, आपकी बेहतरीन तैयारी कैसे हो सकती है, कैसे इसमें आगे बढ़ा जा सकता है, क्या इस बैच में की तैयारी करने के बाद कोई इधर-उधर आपको झांकने की आवश्यकता नहीं रहेगी या कुछ और भी देखना होगा, सभी पहलुओं पर हम चर्चा करेंगे। तो पहले मैं आप सभी के क्वेश्चन ले लेता हूं, फिर अपने बात करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन ये तो है कि सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है वो अभ्यर्थियों के द्वारा ये पूछा जा रहा है कि जो आपका ये जो सिलेबस पढ़ाया जा, जाएगा इसमें फैकल्टीज कौन-कौन होगी, क्या इसमें फैकल्टीज है ये कौन-कौन होगी, ये पूछा जा रहा है। यानी सीधा-सीधा कह कि अभ्यर्थी ये लगातार मेरे से पूछ रहे हैं कि क्या आप ही सारा कुछ करवाएंगे या आपके साथ या कुछ पोर्शन और अन्य लोग भी करवाएंगे। अब देखिए मित्रों, हमें ये ध्यान रखना है कि जो हमारा राजस्थान अध्ययन असिस्टेंट प्रोफेसर का जो पेपर है, अब एक तो हमें ध्यान रखना है कि ये अलग ही लेवल का पेपर होता है, अलग ही लेवल को होता है, तो इसको हमें समझ के आगे बढ़ना होता है। हम हर किसी फैकल्टी को इसमें नहीं घुसा सकते, कारण कि एक हाई लेवल का हमारा एग्जाम है। छोटे एग्जाम हो वहां हर कोई कहे कि Rajasthan gk आजकल करवा लेता है, पर हमें देखना होता है कि इसका स्टैंडर्ड क्या है और कहाँ किस स्टैंडर्ड के यहाँ से क्वेश्चन आएंगे, कितना डिटेल में हमें पढ़ना है और किस तरह से हमारे साथी हैं। इसमें हमारे अदर स्टेट के साथी भी हैं, कुछ साथी ऐसे भी होते हैं जो कॉमर्स स्ट्रीम के होते हैं, कुछ साइंस स्ट्रीम के होते हैं, कुछ लिटरेचर के होते हैं, तो उन्हें जीके कभी पढ़ा नहीं होता, उन्हें समझना होता है और समझ के साथ में इतना मैटर भी पर्याप्त होना चाहिए कि हम अच्छे से आगे बढ़े। तो इसके लिए पहले तो इस पे मैं बात करता हूं कि इसके पांच पोर्शन है। जैसे राजस्थान का इतिहास है, राजस्थान का इतिहास, जैसे कला संस्कृति है राजस्थान की, हालांकि इसको अलग एक पोर्शन में ही रख सकते हैं, इतिहास कला संस्कृति अलग अलग भी ले सकते हैं। राजस्थान की राजनीतिक व्यवस्था है, राजस्थान की राजनीतिक व्यवस्था है, राजस्थान की अर्थव्यवस्था है, अर्थव्यवस्था है, राजस्थान का भूगोल है और राजस्थान की समसामयिकी है, समसामयिकी है। ये इसके पोर्शन है। अब यहां देखिए मित्रों कि ये वाले पोर्शन प्लस ये पोर्शन, ये क्या है कि जो पांच है, चार पोर्शन है, ये चार पोर्शन हम पहले करेंगे, पहले करेंगे। और अर्थव्यवस्था क्योंकि इसमें हमारा क्या है कि बजट और हमारी आर्थिक समीक्षा के आधार पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और जो हमारी समसामयिकी है यानी हमारे ये दो पोर्शन है, ये हम बाद में करेंगे। बाद में करेंगे मतलब ये हो गया कि पहले उसके पूर्ण होने के बाद ये करेंगे, और तब तक हमें पता भी हो जाएगा कि यहाँ पेपर हो रहा है और इसके हिसाब से हम इसको करेंगे। अब देखिए एक यहाँ बता देता हूँ कि आप YouTube पे पढ़ाने वाले वीडियो भी मेरे देखते होंगे, ऐप में जाके भी देख सकते हैं, अनलॉक आपके दो तीन वीडियो मिल जाएंगे आपको, वहां आप देखिए, YouTube पे देखिए। उससे क्या है कि अब इसके लिए असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए हम आज से ही डेमो वीडियो भी डाल रहे हैं अगले तीन दिन के लिए, तो वो आप रात को नौ बजे जाके देख सकते हैं कि किस तरह से पढ़ाया जा रहा है। और ये ध्यान रखना है, ये संपूर्ण का संपूर्ण पोर्शन है, ये मेरे द्वारा करवाया जाएगा, कंप्लीट पोर्शन है, ये मैं ही करवाऊंगा, मेरे अलावा कोई भी फैकल्टी यहाँ नहीं होगी। और पूरा का पूरा पोर्शन, क्योंकि 2007 से मैं ये पढ़ा रहा हूं, पिछले 15 साल से Rajasthan gk, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखें कि इसमें किस टॉपिक से कैसे क्वेश्चन आते हैं, वो पूरी तरह से मैं आपको बताता हुआ चलूंगा। और जहां जहां जिन चीजों पर मैं जोर दूंगा कि यहां से क्वेश्चन बनने की संभावना होगी, आप देखेंगे कि आने वाले पेपर्स में वहां से आपको क्वेश्चन मिलेंगे, तो उनको आप इंपोर्टेंट, हाईलाइट, अंडरलाइन करते हुए साथ में बढ़ें, ठीक है। इसके बाद में दूसरा आगे क्वेश्चन क्या रहता है आपका, आगे क्वेश्चन रहता है कि कितने समय में सिलेबस पूरा होगा, कितने समय में सिलेबस पूरा होगा। तो ये आप माने कि हम कहें कि मार्च जो हमारा है, मार्च 2022 23 सॉरी 23 तक इस सिलेबस को कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए जो हमारा ये पेपर है, ये मार्च 2023 तक हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। हमें अनुमान, मेरा जो अनुमान है ये अनुमान है कि अपना जून या जुलाई में पेपर होगा, तो यहाँ तक हम कंप्लीट करके और फिर जो टेस्ट सीरीज शुरू करेंगे। यहाँ एक ध्यान रखना है कि जो साथी ये बैच ज्वाइन करेंगे उनके लिए भविष्य में हम अलग से भी कुछ पैटर्न जारी करेंगे, टेस्ट सीरीज वगैरह, और बहुत सी टेस्ट सीरीज हम करते हैं, one one two point zero, two point three point zero, यानी अलग अलग, पहली दूसरी तीसरी। तो ये जो टेस्ट सीरीज है ये सारी आपके इसी ऐप में आएगी, इसी सिलेबस में आएगी। अलग से आपको टेस्ट सीरीज परचेज करने की कोई आवश्यकता नहीं होगी, यानी एक बैच ज्वाइन करने के बाद कंप्लीटली आपको इसी पे डिपेंड करना है। और यहाँ सारा कुछ हम जो भी अवेलेबल करवाएंगे सारी चीजें आपको यहाँ मिलेगी, और जो मैं यहाँ पढ़ाऊंगा उसकी पीडीएफ सहित, पैनल की पीडीएफ सहित आपको मिलेगी। ये आपको ध्यान रखना है। एक क्वेश्चन ये विद्यार्थियों का रहता है कि अगर सिलेबस परिवर्तित हो गया तो, अब देखिए ये आप मान के चलें कि सिलेबस का परिवर्तन किसी भी रूप में नहीं होना है, पर आपके क्वेश्चन को हम मान लेते हैं कि सिलेबस परिवर्तित हो गया तो, तो आपको बिना अतिरिक्त फीस के सिलेबस पूरा करवाया जाएगा, यानी इसी फीस में बिना अतिरिक्त फीस के ये सिलेबस है, ये थर्ड पेपर का हम पूरा करवाएंगे, यानी कोई भी किसी प्रकार की बाद में अतिरिक्त शुल्क नहीं रहेगा। जो टॉपिक जुड़ेंगे वो हम करवाएंगे, पर अतिरिक्त शुल्क किसी भी प्रकार का कोई आपसे नहीं लिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद में अभ्यर्थियों का और क्वेश्चन क्या रहता है कि क्या टेस्ट सीरीज अलग से होगी? टेस्ट सीरीज अलग से नहीं होगी, इसी बैच में इंक्लूड होगी, इसी बैच में सब इंक्लूड होंगे। जो पेपर थर्ड की जो भी हम योजनाएं लेके आएंगे, जिस प्रकार के भी हम अगर नोट्स आपको देंगे, अगर हम आपको पीडीएफ पैनल की देंगे, या हम आपको कोई भी चीज अवेलेबल करवाएंगे एक्स्ट्रा, तो वो इसी बैच में आएगी, अलग से कुछ भी ज्वाइन करने की आपको आवश्यकता नहीं है। सेम पुराने सेम बैच स्टूडेंट को छूट। अब देखिए ये हमारे यहाँ कि पिछली बार असिस्टेंट प्रोफेसर में हमारे पास बहुत अधिक स्टूडेंट थे, अब इनका क्या है कि लगातार ये आता है कि हम पहले आपसे कर चुके हैं, क्या हमें छूट रहेगी? और एक जायज सी बात रहती है कि सेम सिलेबस है ये आप करने जा रहे हैं, तो यहाँ अपने को ध्यान रखने हैं कि जो हमारे पुराने स्टूडेंट है, पुराने स्टूडेंट का मतलब क्या है, सेम बैच। सेम बैच का मतलब क्या है कि Rajasthan gk थर्ड पेपर वाला जो बैच Rajasthan gk थर्ड पेपर है, इस बैच के हमारे पहले जो अभ्यर्थी थे वो अभ्यर्थी क्या है कि उनके लिए हमारा 30 नवंबर तक, कब तक? 30 नवंबर से पहले तक ज्वाइन करने पर उन साथियों के लिए हमारी 75% डिस्काउंट रहेगा। कितना रहेगा? 75%। अब देखिए आप यहां ध्यान रखना है कि जो हमारे पहले हमारा फीस कितना है, हमारी इसकी फीस है तीस हजार रुपये, सॉरी छह हजार रुपये, और छह हजार रुपये में हम क्या है कि अभी हमने 30 नवंबर तक 50% छूट दे रखी है। कब तक? 30 नवंबर तक। यानी ये हमारा कितने में अभी अपने शो हो रहा है, अपने छह में नहीं, ये कितने में है, ये 3000 में अभी हमें मिल रहा है, ये आपको देखना है, ठीक है। अब 3000 में आपको मिल रहा है किसको? कोई भी अभ्यर्थी को जो 30 तक ज्वाइन करेगा। अब ये तो 50% होगी। अब 6000 रुपये हमारी फीस है, हमारा पूर्व अभ्यर्थी ज्वाइन करता है तो उसको कितनी छूट रहेगी? उसको 75% की रहेगी, 75 की रहेगी, यानी क्या है ये कितने हो गए, छह पांच तीस, जीरो तीन आई हंसल, छह सत्ते बयालीस, बयालीस और तीन पैंतालीस, यानी ये माइनस हो जाएंगे, टोटल आपके 1500 रुपये फीस रहेगी, यानी 75% डिस्काउंट हो जाएगा, 4500 आपका डिस्काउंट हो जाएगा। तो हमारे पूर्व अभ्यर्थियों के लिए 1500 रुपये फीस है वो 30 नवंबर तक रहेगी, ठीक है। 30 नवंबर के बाद में ये एप्लीकेबल नहीं होगा। इसके बाद में फीस मैंने बताई दी है कि फीस कितनी होगी, तो फीस टोटल 6000 रुपये है, टोटल 6000 रुपये, और इस 6000 रुपये में 30 नवंबर तक, नवंबर तक क्या है कि हमारा डिस्काउंट है किसके लिए, न्यू स्टूडेंट, न्यू के लिए और ओल्ड के लिए। न्यू के लिए 50% है, यानी ये 30 नवंबर तक कितने में मिल रही है, 3000 रुपये में। और ओल्ड के लिए हमारा कितना है, जिन्होंने हमारे से सेम बैच लिया था उनको मात्र 1500 रुपये में हमारा ये अवेलेबल है, यानी ये डिस्काउंट अभी इस पे चल रहा है, ठीक है। इसके बाद में डेमो वीडियो की बात तो मैंने बता दी है कि आप आज से ही, पहले भी डले हुए हैं दो वीडियो, प्रतिदिन नौ बजे तीन नौ बजे रात को नौ बजे क्या करें कि तीन दिन आपके लिए डेमो वीडियो डाले जाएंगे। किस पे? ये डाले जाएंगे यूट्यूब पे। तो आप इनको देखें, देखने के बाद अगर आपको लगता है कि मुझे क्या है कि ज्वाइन करना है तो आप इसके बारे में सोच सकते हैं, ये आप ध्यान रखें।
इसके बाद में कोर्स की वैलिडिटी कितनी होगी, ये हमारा आपका क्वेश्चन रहता है। तो यहाँ ये ध्यान रखना है, कोर्स की वैलिडिटी है ये है परीक्षा तक। कहां तक? परीक्षा तक। ये अब आप देखें कि हालांकि हमारे ऐप में जब आप ज्वाइन करेंगे तो आपको सीधा सीधा दिखेगा एक वर्ष। अब क्या कि अगर आपका कोर्स है, मान लीजिए परीक्षा छह माह में हो जाती है, छह माह में, तो छह माह तक की वैलिडिटी है, सातवें माह में आपका एक कोर्स खत्म हो जाएगा, ये आप ध्यान रखें। अगर मान लीजिए कि परीक्षा होती है दो साल में, तो ये एक साल से बढ़कर क्या है, दो साल हो जाएगा। यानी आपकी जब तक परीक्षा होगी, परीक्षा तिथि तक ये आपकी वैलिडिटी रहेगी। क्या इतना मैटर पर्याप्त है जो हम करवाएंगे? अब देखिए अपने क्या करेंगे, अपने आपको नोट्स बनवाना है, नोट्स बनवाएंगे। इसके बाद में हम पैनल की पीडीएफ है ये आपको अवेलेबल करवाएंगे, हम आपके टेस्ट लेंगे, ये तो अपना मैटर रहेगा। प्लस क्या है कि साथ में एक आध हम सामग्री मैं आपको बताऊंगा, प्लस एडिशनल बहुत ही कम, ध्यान रखना है, एडिशनल एक गाइड है, ये मैं आपको पढ़वाऊंगा। तो ये गाइड एडिशनल एडिशनल है, ये हमें पढ़नी है, ये अपने को ध्यान रखना है। तो मैटर के अलावा एक गाइड, उसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना, उसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना, और ये हमें इतना पढ़ना है, इतना करना है। तो ये मोस्टली क्या है कि आप सभी अभ्यर्थियों के क्वेश्चन आ रहे थे। अब क्या है कि कुछ एक अभ्यर्थी ऐसे भी होते हैं कि बैच कैसे ज्वाइन करें, तो बैच ज्वाइन करने के लिए आपको क्या है कि प्ले स्टोर पे जाना है और प्ले स्टोर पे जाके Manthan Pilibanga app, Manthan Pilibanga app download करना है और उस पर ये लोगो आपको दिखेगा। आप इसको इंस्टॉल करेंगे, इंस्टॉल करके जब आप स्टोर में जाएंगे तो आपको क्या है कि ये कोर्स दिखेगा, क्या है असिस्टेंट प्रोफेसर 2023 Rajasthan gk, ठीक है। ये 27 अक्टूबर से प्रारंभ हो गया है। हालांकि मैं बताऊं कि 27 अक्टूबर से ये स्टार्ट हो गया, पर प्रॉपर ये गति पकड़ेगा वो 1 दिसंबर से पकड़ेगा, प्रॉपर गति 1 दिसंबर से पकड़ेगा। हालांकि अभी तक आपके क्या है कि 30-31 वीडियो इसमें आ चुके हैं, डेली एक क्लास आती है छोटी या बड़ी, ठीक है। तो अब आगे क्या है कि आगे ये गति पकड़ेगा, वो कब पकड़ेगा, ये गति पकड़ेगा वो तीस एक दिसंबर से पकड़ेगा। इसमें अभी हमारा 50% डिस्काउंट रहेगा, ये हमने बता दिया आपको। ये न्यू स्टूडेंट के लिए है, हमारे पुराने स्टूडेंट के लिए 30 नवंबर तक, कब तक ये है, 30 नवंबर तक, ये आप ध्यान रखेंगे।
30 नवंबर तक ही हमारा ये ऑफर है और ये हमारे जो पुराने स्टूडेंट है उनके लिए 75% डिस्काउंट है, इसमें अवेलेबल है। अब देखिए इसमें लाइव क्लासेज भी होंगी और इसमें क्या है, लाइव क्लासेज के साथ साथ में इसमें लाइव क्लासेज आपको मिलेगी। लाइव क्लासेज के साथ रिकॉर्डेड क्लासेज भी कभी-कभी अपलोड होगी, कभी लाइव नहीं होगी तो रिकॉर्डेड अपलोड होगी। पैनल की पीडीएफ मिलेगी, टॉपिक वाइज टेस्ट होंगे, ये टेस्ट थोड़ा सिलेबस होने के बाद स्टार्ट होंगे और ये रहेंगे, और प्रॉब्लम सॉल्विंग क्लास होगी और साथ में क्या है कि जूम मीटिंग भी मैं आपके साथ करूंगा। ये 10 दिन से 15 दिन से अगर आपको किसी प्रकार की कोई समस्या है, आपको कोई सुझाव देनी है, आपकी प्रॉपर तैयारी चल रही है, आपको लगता है कि मेरे में क्या कमी है, मेरे में ये दिक्कत आ रही है, नंबर नहीं आ रहे, क्या चीज, कोई भी समस्या किसी प्रकार की पेपर थर्ड से संबंधित होगी, उसके लिए मैं 10 से 15 दिन में एक जूम मीटिंग किया करूंगा। उस जूम मीटिंग में आप डायरेक्ट मेरे से बात कर सकते हैं, इंटरेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता है कि वीडियो कॉलिंग में हम क्या कि ऐप साथ में क्या कि एक ऑनलाइन का ही जमाना है। ऑनलाइन के जमाने में आप अभ्यर्थी कहाँ कहाँ बैठे पढ़ रहे हैं ये पता ही नहीं चलता। ये क्या पढ़ाने वाला पढ़ा रहा है, पढ़ने वाले अपने अपने हिसाब से पढ़ रहे हैं, तो हम क्या कि एक दूसरे से कनेक्ट हो पाते हैं और कनेक्ट हो पाते हैं, हम जान पाते हैं एक दूसरे को कि हमारे अभ्यर्थी हैं ये यहाँ यहाँ बैठे अध्ययन कर रहे हैं, इनकी इनकी बहुत अच्छी तैयारी चल रही है, इनकी थोड़ी सी ये दिक्कत है, इसको दूर किया जा सकता है, ऐसे किया जा सकता है, तो इन पे हम चर्चा के लिए जूम मीटिंग करते हैं। तो ये हमारी पूरी प्रक्रिया है। बार बार आप अभ्यर्थियों के द्वारा ये क्वेश्चन पूछे जा रहे थे तो ये मैंने इस में बताए हैं। तो इसको आप जो भी साथी ज्वाइन करना चाहें वो 30 नवंबर से पहले करें, ये मेरा निवेदन रहेगा। क्योंकि अक्सर बाद में क्या है कि बाद में फिर वो मैसेज करते हैं लगातार कि सर ऑफर बढ़ा दो, ये कर दो, वो कर दो, तो वो चीजें फिर क्या है कि बार बार ये संभव नहीं होता, कभी विशेष अवसरों पर ही ये, ये रहता है। ये हमारा सिस्टम रहेगा पूरी तरह से। आप यहाँ क्या है कि पूरी तरह से यहाँ पेपर थर्ड लेने के बाद आप निश्चित हो सकते हैं कि आपकी शानदार तैयारी इस पेपर की यहाँ मैं करवा दूंगा। आज इतना ही साथियों, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।